नमस्कार बहुत बड़ी खुसकावरी आ चुकी है मुख्यमंतरी बालक बाली का मादमिक फ्रोथसान योजना से जुड़ा हुआ जिनोंने 2023 में मैट्रिक पास किया है फर्स डिविजन या सेकंड डिविजन तो उन लोगों के लिए 10,000 और 8,000 जो मिलते हैं उसके लिए उनलाइन शुरू हो चुकी है लिंक देख सकते हैं एक्टिवेट हो चुका है तो कैसे फर्म को भरना है ये वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं देखें फर्स डिविजन और सेकंड डिविजन दोनों को यहां पर दी जाती है देख सकत की वेबसाइट पे मेधासॉप्ट.bis.nic.in पे या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है वहां से भी आप ऑनलाइन आभी दन कर सकते हैं देखें मुखे मंतरी बालक बाली का टेंथ पास के लिए यहां पर लिंक मिल जाएगा आपको अपलाई ऑन की वेबसाइट बिल्कुल खोल चुकी है दस्वी पास के लिए यहां पे कुछ इंस्ट्रेक्शन दिये गया है जैसे जो इंपोर्टेंट है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ तो इंस्ट्रेक्शन में यहां पर बताया गया कि जो आपका रॉल नमबर डिवी जनमती थी जो यही सब जनकारी जो यहां पर बताई गई है और ऑनलाइन करने के बाद 15 दिनों के अंदर यूजर आइडियो और पासबर्ट भेजा जाएगा उसके बाद आपको फाइनली सम्मिट भी करना पड़ेगा तो पहला अस्टेप कैसे करना है देखिए यहां पर नीचे जीएगा और continue पटन पर किलिक कर लेना है अब यहां पर continue पर किलिक करते हैं देखिए form खुल चुका है यहां पर सबसे पहले क्या करना है आपको अपना जीला सेलेक्ट करना है जहां से आपने metric पास किया है उस जीला को सेलेक्ट करना है ना कि आप पतना जीले कर रहने वाल और उसके बाद यहाँ पर देखे, registration number मांगे जाती है, फिर आपको registration number भर देना है, आपके mark seat में registration number होगा, वो registration number यहाँ पर भरना है, फिर candidate का नाम, अभियार्थी का नाम, student का नाम यहाँ पर लिख देना है, 10B के mark seat में जैसे नाम है, spelling कोई भी mistake नहीं करेगा, अगर spelling mistake होगी तो आपका पैसा अटक जाएगा फिर यहाँ पे देखे जनम तित्थी है जो 10 वी में आपका mark seat है उसमें date of birth होगा उसको देखके अच्छे से यहाँ पे select करके डाल देंगे फिर यहाँ पे father का नाम है यहाँ पे father का नाम select करेंगे और लिखेंगे और डालेंगे और यहाँ प category से belong करते है general BC, EBC, SC, HD वो आपको select कर देना है फिर यहाँ पे आ जाता है roll number है married, unmarried यह आपको select करना है तो यहाँ पे ज्यादा तर नोही रहेगा अब यहाँ पे आ जाता है देखे आधार number ठीक है यहाँ पे आपका आधार में नाम जो है वो लिखना है तो आधार card में ब आधार कर वाले पहले उसके बाद online करें नहीं तो आपका verification के time पैसा अटक जाता है बहुत सारे candidate का पिछले बरस देखा गया कि verification में अटक जाता है आधार में अगर कुछ गलती रहता है तो तो पहले सुधार कर वाले आधार card में उसके बाद ही आविदन करें तो देखें यहां पर जो आधार में नाम है वो डालेंगे फिर यहां पर gender select करेंगे male female पुरूस महिला और यहां पर आधार number डालेंगे ठीक है डालने के बाद यहां पर date of birth डालना है date of birth जो आधार card में है वही डालेंगे ठीक है क्योंकि बहुत सारे student का ऐसा होता है कि metric के mark sheet में date of birth कुछ है तो अगर थोड़ा date बगेरा का अंतर है तो डाल देंगे कोई दिकत नहीं होगी लेकिन अगर दो साल चार साल पान साल का अंतर दिखा रहा है आधार card और mark sheet में तो आप पहले आधार card सुधार कर लें उसके बाद ही आविदन करें नहीं तो reject होने की संभावना जो successfully इसी परकार से नीचे आएंगे तो देखें आप दो mobile number मांगे जाते हैं एक तो आप अपना mobile number डालेंगे verify भी तो OTP पे किलिक करेंगे तो आपको एक OTP भेज जाएगी OTP डालेंगे तो mobile number verify हो जाएगा फिर यहाँ पर second में देखें एक और mobile number है तो इसमें आप अपने family का किसी का डाल सकते हैं ममी पापा जिसका भी डालना चाहें भाई उसका डाल सकते हैं तो दो mobile number यहाँ पर मांगे गए हैं OTP डालके verify कर लेंगे ठीक है और यह ध्यान रखिएगा कि जो mobile number आप दे रहे हैं उस mobile number का दूसरा candidate को यूज ना करें अगर दूसरा candidate यूज करेगा तो हो सकता है दोनों का पैसा अटक जाए तो जो mobile number डालेंगे एक candidate के लिए एक ही mobile number यूज करना है फिर नीचे आएंगे तो देखे email ID है email ID डालेंगे और OTP डालके verify कर लेंगे और preview बटन पे click करेंगे प्रिव्यू पे click करते ही आपको आपका देखे आप प्रिव्यू दिखा देगा प्रिव्यू देख लेंगे और यहाँ पे नीचे देखे आपको option मिलता है कि upload metric mark sheet या फिर certificate और सिर्फ यह जो है PDF में मांगा गया है ठीक है PDF में 400 KV तक का आप upload कर सकता है यहाँ ठीक है और दूसरा साइड जो address वगेरा रहता है वो दोनों एक ही page में होना चाहिए और दोनों को upload कर देंगे upload करने के बाद यहाँ पे register here पे click करेंगे तो आपका registration हो जाएगा अब दोस्तों आपको एक message मिल जाएगा देख पारे होंगे यहाँ पे की registration आपका successful हो चुका है तो इस प user card से जो है आपको आविदन करना था और 15 दिन आपको wait करना है आपको एक user ID और password मिलेगा जब user ID password मिल जाएगा तो फिर आपको login करके form को complete करना पड़ेगा दिखेगा अगला step जो आएगा वो वीडियो मैं आपके लिए अलग से लिए करा होगा ठीक है जब user ID password आ जाएगा तो अलग से वो वीडियो भी आजाएगा तो चैनल को जल्दी से subscribe कर लिजे ताकि अगला step जब complete हो तो वो भी आपको आसानी से जानकारी पराप्त हो सके तो चैनल को जल्दी आदी subscribe कर लिजे और वीडियो को जदा जदा सेर भी कर दीजेगा तो चलिए अब इसे print करके आने वाला है तो इसको अच्छे से सुरच्छित से रखिएगा प्रिंट करके देखे यहां पर मैसेज भी दे दिया जाता है नीचे में लिख भी दिया जाता है कि आपका आवेदन विभागिये पोर्टल पर सत्यापन है तू सफलता पुर्वक दर्ज हो गया है विभागि और पास्वर्ड प्राप्त होने के साथ दिनों के अंदर विभागिये पोर्टल पर यानि कि इसी पोर्टल पर आपको आकर आवेदन को अंतिम्रूप यानि फाइनलाइज करना होगा अन्य था आपका आवेदन जो है अपूर्ण माना जाएगा तो 15 दिनों के भीतर ही आप आपको यूजर आईडी और पास्वर्ड मिल जाएगा तो उसके जैसा ही यूजर आईडी और पास्वर्ड मिल जाएगा उसके साथ दिनों के अंदर ही आपको ये फॉर्म को फिर से कंपलिट करना पड़ेगा नहीं करेंगे तो आपका जो है फॉर्म अधूरा रह जाएग पंजी किरित आधार संख्या से एक बैंक खाता जुड़ा होना चाहिए देखे। एक्टिव होना चाहिए बंद वगेरा नहीं होना चाहिए गलत आधार संख्या एवं बैंक आकाउंट पाये जाने की स्थिती में संपूर्ण जिम्यदारी आवेदक की होगी एवं आवेदक कानूनी कारवाई के भागी भी होगे तो कोई भी गलत जानकारी नहीं भरनी है बि उससे पहले ही जो दो चार पाइस दिन में यूजर आईडी मिल जाती है यूजर आईडी मिलने के बाद जो है आपको कम्पलिट करना है तो जैसा ही यूजर आईडी एक पासबर आता है मैं आपको अगलास टेप करके दिखाऊंगा तो बने रहिएगा हमारे साथ चैनल को जल्दी से सबस्क्राइब कर लिजे पलपल की अपडेट के लिए मैं मिलूगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ अब तक के लिए बाई जैहिंत